अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खजूर को घर के अंदर लगाना नबियों की सुन्नत है। हम लोगों ने तकरीबन पंद्रह किस्म की खजूरें अपनी ज़मीन में और घर में लगाई हुई हैं। आप लोगों को इनका फल और वज़न दिखाते हैं, इस वीडियो में सारी तफसील बताते हैं और नर और मादा की pollination का तरीका भी इसी वीडियो में आपको बताते हैं। दोस्तों, ये वाली जो खजूर हमने लगाई है घर के अंदर, इसको उताकन कहते हैं। ये बहावलपुर से लेकर पूरे सिंध तक डोर टू डोर घरों के अंदर लगी हुई हैं। तो ज़्यादातर ये ये इधर के लोग इसको घर के अंदर लगाना पसंद करते हैं। उताकन का मतलब ही देरे का है और इसका फल ये लगा हुआ है, अभी लगना शुरू हो गया है। तो ये तकरीबन दो महीने तक ये तकरीबन पीली हो जाएगी और इसका फल देना शुरू कर देगी। वीडियो के आखिर में मैं अपने व्यूअर को मादा पौधे और नर पौधे की pollination का तरीका बताऊंगा। अभी तो pollination का कोई मौसम नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को इसकी pollination का तरीका बता देता हूँ, मादा का और नर का किस तरह pollination होता है। ये वाले पौधे हमने असील के लगाए हैं, ये भी मेरे घर के अंदर ही लगे हुए हैं और बड़ा पौधा वो लगा हुआ है कि ये भी असील का है। असील एक अच्छी किस्म है खजूर की और इसका भी फल लगा हुआ है, अभी लगना शुरू हो गया है। इसने ना एक ही गोशा निकाला है, ये वाला जो सामने आप लोगों को नज़र आ रहा है। छोटी है खजूर, अभी एक साल पहले लगाई थी, एक डेढ़ साल बाद, दो साल बाद इसने ये गोशा निकाला है, अगले साल ये बहुत ज़्यादा निकालेगी। घर के अंदर मैंने ये आम का पौधा लगाया हुआ है। पिछली रात बहुत ज़्यादा अंधेरी आई है, जिसका फल बहुत ज़्यादा मनों की तादाद में नीचे गिर गया है। आप लोग जो आम का शौक़ रखते हैं या जो आम के बाग के लोग हैं, वो कमेंट्स में बताएं कि अंधेरी आए तो इसका फल कैसे बचाएं हम लोग। ये देखें ना, ये यहाँ से मनों के हिसाब से फल नीचे गिर गया है ये वाले, और अभी भी थोड़ा बहुत लगा हुआ है, किस्मत में होगा तो इसको खाएंगे। ये वाला पौधा अजवा का है, तकरीबन इसको डेढ़ साल हो गया, दो साल होने वाले हैं लगाए हुए। इसकी नशोनुमा थोड़ी कम हो रही है और इसने अभी फल नहीं उठाया। ये वाला पौधा एक किस्म है गजर, इसको अब तो फल पकड़ना चाहिए, लेकिन ये तीन साल हो गए हैं, पौधा भी बड़ा हो गया लेकिन इसने फल नहीं उठाया। और ये भी आगे पौधे सारे गजर के लगे हुए हैं, अब अभी तक किसी ने फल नहीं उठाया। ये वाली सारी लाइन हमने ईदन शाह जो कुकड़ो एक किस्म है खजूर की, वो लगाई हुई है। तीन तीन साल हो गए हैं पौधों को लगे हुए, लेकिन फल अभी तक किसी ने नहीं दिया। और I think ये एक ही खजूर के ऊपर फल लगा है, या ये थोड़ा पुराना पौधा होगा। ये देखें ना, ये फल इसने दो तीन गोशे उठाए हुए हैं, चार गोशे। और ये है ईदन शाह जो कुकड़ो। ये सारी लाइन ना एक एकड़ की हमने ना ये लगाई हुई है। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये वाली खजूर ने काफ़ी ज़्यादा फल उठाया हुआ है। ये भी एक असील है और जिसका काफ़ी मोटा छुआरा बनता है।
और माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा इस पर बहुत ज़्यादा फल है। ये भी एक असील का पौधा है, तीन साल हो गए लगे हुए, लेकिन अभी तक इसने फल नहीं उठाया। इसके साथ एक पुराना पाँच साल पुराना असील का पौधा है, इससे भी माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा फल उठाया हुआ है इस दफ़ा। ये वाला पौधा तकरीबन दो साल पहले मैंने अपने हाथों से लगाया था। इस ये अंबर किस्म का है और अंबर विटामिन से भरपूर एक खजूर होती है, काले रंग की, खुश्क भी होती है, सालों साल पड़ी भी रहती है। ये वाली सारी लाइनें हमने असील की लगाई हुई हैं, ये वाली सारी। ये भी तकरीबन मिक्स खजूरें हैं इसके अंदर, ज़्यादातर असील है इस साइड पे, बाकी ये मिक्स हैं। ये वाले पौधे जो हैं अभी छोटे हैं, काफ़ी अर्सा पहले लगाए थे, तकरीबन दो साल पहले, और ये नवाब बहावलपुर ने गिफ्ट किए थे हमें। चार साल पहले ये पौधा लगाया था, इसका फल इस दफ़ा बहुत ज़्यादा लगा हुआ है माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। काफ़ी ज़्यादा इसके गोशे निकले हुए हैं और इसका फल भी इस दफ़ा काफ़ी ज़्यादा तादाद में आएगा। तकरीबन चार साल पहले ये वाले पौधे लगाए थे, अल्हम्दुलिल्लाह इनके ऊपर भी काफ़ी वज़न है और इस दफ़ा ये बहुत ज़्यादा तादाद में उतरेंगी। इसने भी फल उठाया हुआ है और ये भी पता नहीं कौन सी नस्ल है, बहरहाल अच्छी किस्म की नस्ल है। इसने भी तीन चार गोशे उठाए हुए हैं। ये वाली असील की लाइनें हैं सारी, इसमें से किसी ने फल उठाया हुआ है, किसी ने नहीं उठाया हुआ। ये सारे एकड़ पे असील की ये लाइन जाती है सारी। ये असील की सारी खजूरें हैं और ये काफ़ी बड़ी हो गई है, ऊपर जाके इसे भरपूर इसने फल उठाया हुआ है, इसके बहुत ज़्यादा गोशे हैं और इसके साथ एक नर खड़ा हुआ है जिसकी वजह से इसने बहुत ज़्यादा फल उठाया हुआ। उधर एक नर है और इसके आगे ये भी सारी असील की हैं। ये भी चार साल पुरानी खजूर है, इसने भी माशाल्लाह अच्छी तरह फल उठाया हुआ है। ये भी सारी असील है। ये भी चार साल पुरानी खजूर है, इसने भी काफ़ी ज़्यादा तादाद में उठाया हुआ है फल। और असील से एक छुआरा बनता है और बड़ा मोटा लजीज किस्म का छुआरा बनता है। ये सारी असील की लाइन लगी है वो हमारी सारी वहाँ तक। इस दरख्त को सुहाने का दरख्त कहते हैं। इसका फल जो है ना पकाया जाता है चिकन के साथ, मटन के साथ और बीफ के साथ, कीमे के साथ, तो ये बहुत ज़्यादा लजीज बनता है। और अकेले भी टमाटर प्याज के साथ इसको पका सकते हैं। ये वाला पौधा हाइब्रिड है, बारह महीने इसका फल मिलता है। जिस बहन भाई को ये चाहिए तो वो मुझसे ये ले, इसकी टहनी ले सकता है। इसकी टहनी नीचे लगाने से उग आती है। पास ये एक नर पौधा है और इसका pollination का तरीका कुछ इस तरह से है कि इसका ये वाली एक सिप्पी होती है, ये वाली, और इसको डमरा भी बोलते हैं। तो ये फटने से पहले इसको काट लेते हैं। काटने के बाद मादा पौधे के पास लेके उसकी सिप्पी को काट के इसके जो अंदर का बूर होता है या फल होता है, इसके अंदर ऊपर काट काटी हुई जगह पर रख देते हैं या ऊपर छिड़का देते हैं। इस तरह इसकी pollination हो जाती है। और pollination के बाद जो है ना दो साल या तीन साल तक दोबारा pollination करने की ज़रूरत नहीं होती और मादा जो है खूब फल उठाती है और वज़न होता है, उसकी औसत में फ़र्क पड़ जाता है।